नमस्का, स्वागत आपको जनसत्ता में, मैं हूँ विभावरी दिक्षित और लेकर आई हूँ आपके लिए इंटिटेन्मेंट वर्ल्ड की ताजा खबरे सल्मान खान की शुरुआदी को एक्प्रेस रह चुकी भागिश्री बिग बॉस पंदरा के वीकेंग का बार में नजर आई कलर्स ने अपने सोचल मीडिया एकाउंट्स पर शो का एक टीजर शेयर किया था जिसमें दोनों की केमेस्ट्री फैंस का दिल जीत रही है भागिश्री बिग बोस के मंच पर पहली बार सल्मान खान के साथ नजर आई वीडियो में देखा जासकता है कि भागिश्री ने गुलावी रंग की खुप्चूरथ सी साड़ी पहनी है वहीं सल्मान खान क्रेट सूट में नजर आ रहे हैं सल्मान खान भागिश्री के साथ अपनी फिल्म का गाना आया मौसम दोस्ती का गाते हुए भागिश्री के चारों तरफ साइकल से घुनते हुए नजर आ रहे हैं गाने के दौरान सल्मान खान और भागिश्री का रोमैंटिक डांस लोगों को काफी पसंद आ रहा है सल्मान साइकल पर ही भागिश्री का हाथ पकड़ते हुए दिख रहे हैं अर्जिन कपूर और मलाइका रोडा बॉलिवुड के बेस्ट कपल्स में से एक माने जाते हैं बॉलिवुड के खास मौके पर भी एक पार्टी के दौरान अर्जिन और मलाइका रोडा साथ में दिखे थे सोशल मीडिया पर मलाइका अरजुन की तस्वीरे खोब वाइरल हुई जिन्हें बहुत ज़्याद़ पसंद किया गया अब अरजुन कपूर ने भी अपने इंस्टाग्राम से एक तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की है जिसमें मलाइका पिंक कलर की सारी पहने दिख रही है वहीं अरजुन का पूर मलाइका को प्रोटेक्ट करते हुए दिख रहे है इस क्यूट फोटो को देकर फैंस के लावा धेरो सेलेब्स भी अरजुन की इस पोस्ट पर कमेंट कर रहे है तस्वीर में अर्जुन ब्लैक उर्टे में और मलाइका पिंक सारी और डीब बैक नेक में दिख रही है मलाइका की बगर में खड़े होकर अर्जुन उन्हें मुस्कुराते हुए देख रहे है अर्जुन ने इस तस्वीर को शेर करते हुए लिखा जब वो मेरी बेवजा की बातों पर हसती है तो मुझे खुशी होती है वो मुझे खुशी देती है मलायका के लिए अरजुन के ये शब्दुन के फैंस को बहुत पसंद आए वहीं कई सारे सेलिप्स ने भी इस तस्वीर पर रियाक्ट किया बोनी कपूर और श्री देवी के प्यार के किस्ते काफी मशूर हैं कहा जाता है कि उस वक्त बोनी कपूर का पहला परिवार उनके इस ने रिष्टे के से बिल्कुल भी कुश नहीं था इसके बावजूद बोनी कपूर ने परिवार के खिलाफ जाकर श्रीदेवी से शादी रचाई थी जिसके बाद उन्हें दो बेटियां हुई जानवी कपूर और खुशी कपूर उस वक्त के बाद श्रीदेवी कपूर फैमिली के साथ घुलने मिलने की कोशिश करने लगी लेकिन बोनी कपूर और मोना कपूर के बेटे अरजुन कपूर उनसे खफा रहते थे तब अरजुन ने कहा था कि वो उन्हें कभी भी परिवार की तरह एकसप्ट नहीं कर पाएंगे हाला के भालाग बदल चुके हैं और अरजुन खुशी और जानवी को अपनी सगी बेहन अंचुला कपूर की तरह ही प्यार और प्रोटेक्ट करते हैं हाली में खुशी कपूर का जन्म दिन था जोटी बेहन के जन्म दिन पर अरजुन कपूर ने खास सरह से उन्हें बर्थडे विश्विया था कपूर फैमिली के स्टार किट्स ने साथ में मिलकर दिवाली भी सेलिब्रेट की थी जिसमें अरजिन कपूर खुशी की टांग खीचते हुए नजर आये थे अरजिन ने लिखा था आशा है कि इस साल तुम जानवी के कपड़े चुराकर नहीं पहनोंगी तारक महता का उल्टा चिश्मा का एक किरदार शो के लिए खास एहमियत रखता है हार ये में शो के सबसे पॉबलर क्याक्टर्स में से एक नटू काका का किरदार का निभाने वाले आप्टर घंश्याम नाया का देहांध हो गया था ऐसे में शो के फैंस नटू काखा को बहुत याद कर रहे हैं अब मेकर्स शो के लिए नए नटू काखा की तलाश में हैं इसके चलते हैं सोशल मीडिया पर कई तस्वीरे खुब वाइरल हो रहे हैं जिसको सजिशन के तौर पर फैंस मेकर्स तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं तारक महता के एक फैंने एक तस्वीर शेयर कर कैप्शन में लिखा इनके बारे में आप क्या सोचते हैं तस्वीर में एक शक्स कुर्सी पर बैठा नजर आ रहा है कुलाज में दूसरी तरफ खंशाम और नटू काखा की तस्वीर दिखाए दे रही है इस फोटो को शेयर करते हुए कहने की कोशिश की जा रही है कि फोटो में दूसरी तरफ उस शक्स को नटू काखा की जगह दी जा सकती है फिलहार शो में आगे क्या देखने को मिलेगा इस बारे में मेकर्स ने कोई भी ओफिशल एनाउंस्मेंट नहीं की है शो ये रिष्टा क्या कहलाता है कि शिवांगी जोशी इन दिनो सोशल मीडिया पर अपनी एक से बढ़कर एक तस्वीरियों और वीडियो शेयर कर रही है शो से बाहर जाने के बाद इन दिनो शिवांगी जोशी मी टाइम इंजोई कर रही है शिवांगी दुबई में अपनी खाज दोस्त के साथ टाइम स्पेंड कर रही है शिवांगी टाइम टू टाइम अपने फैंस को पोस्ट के जरीए अपने नए ने लुक्स की डोस्त देती रहती है इस भी शिवांगी ने अपनी एक नई वीडियो शेर की है जिसे देकर फैंस को नायरा की यादा गई शिवांगी के नई वीडियो में एक्षिस आलिया भट की पॉपलर रील साउंड को कौपी करती हुई दिख रही है दुलहन के अफ़तार में शिवांगी को देकर कमिन बॉक्स में ज्यादतर लोग कहते नजर आ रहे हैं हमारी नायरा तो किसी ने कहा ओ शिवांगी नायरा की लुक में हम तुमको बहुत नस्कर रहे हैं शिवांगी जोशी लगबग 6 सालों से ये रिष्टा क्या कहलाता है शो से जुड़ी हुई थी अभी के लिए बस इतना ही बाकी देश दुनिया से जुड़ी खपरों के लिए बने रहे हैं जनसत्ता के साथ धन्यवाद